हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम समझेंगे Low Level Language का मीनिंग, अच्छे से समझेंगे इसे विद एग्जांपल, और लास्ट में हम देखेंगे इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस को। इसके अलावा Low Level Language के रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स हैं उसका आपको यहाँ पे टाइटल दिया गया है और इन सभी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। क्योंकि ये सारी वीडियोस आपस में इंटरलिंक करती हैं, इसलिए आप इन सारी वीडियोस को भी चेकआउट कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं Low Level Language के मीनिंग से। Low Level Language को computer की नेटिव लैंग्वेज भी कहा जाता है या नेटिव लैंग्वेज के रूप में भी मानते हैं। अब यहाँ पे नेटिव लैंग्वेज का क्या मतलब है? अगर मैं ह्यूमन की बात करूँ तो हमारी नेटिव लैंग्वेज होती है हमारी फादर टंग या मदर टंग, या हम कह सकते हैं कि जब बच्चा पैदा होता है तो वो जो लैंग्वेज सीखता है बाय बोर्न या बाय बर्थ, उसे उसकी नेटिव लैंग्वेज कहा जाता है। अब computer के केस में Low Level Language उसकी नेटिव लैंग्वेज कहा जाता है या माना जाता है। क्यों? क्योंकि Low Level Language very close, मतलब बहुत करीब होती है कि आप एक एक्चुअल मशीन इंस्ट्रक्शंस लिखते हैं ज़ीरो और वन के रूप में। अब ये ज़ीरो और वन क्या है कि जब भी आप कोई काम करते हैं, आप एक computer को स्टार्ट करते हैं, आप उस पर कोई ऑपरेशन रन करते हैं, आप उसे अपनी हार्ड डिस्क में सेव करके रखते हैं, जो भी प्रोग्राम आप रन करते हैं, वो सारा काम आप तो अपनी नेटिव लैंग्वेज में करते हैं। जो भी लैंग्वेज आपको आती है, आपको इंग्लिश आती है आप इंग्लिश में टाइपिंग करते हैं, अगर आपको हिंदी में टाइपिंग करना आती है आप हिंदी में टाइपिंग करते हैं, लेकिन बैकग्राउंड में जितना भी काम होता है वो ज़ीरो और वन के रूप में ही होता है। अब जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे, जितनी वीडियोस को हम कवर करेंगे, तो और आप अच्छे से इन्हें समझेंगे कि कैसे computer जो है वो सारा काम करता है। That's why, इसीलिए इस लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम काफ़ी फास्ट और मेमोरी एफिशिएंट होते हैं। अब वो कैसे, इसे भी समझते हैं। अब नेटिव लैंग्वेज की मैंने बात की तो मैंने आपको ये बताया कि जिस लैंग्वेज में आपको समझ आता है आप उसी लैंग्वेज में अपना प्रोग्राम लिखते हैं। लेकिन स्टार्टिंग में ऐसा नहीं था। स्टार्टिंग में जब आपको computer को कमांड देनी होती थी या उससे कम्युनिकेट करना होता था तो वो भी आपको ज़ीरो एंड वन में ही करना होता था। वो हम आगे एग्जांपल से समझेंगे। तो वो आप इंग्लिश में या हिंदी में नहीं लिख सकते थे, उस समय आपको कमांड भी ज़ीरो और वन में ही देनी पड़ती थी कि आपको एडिशन करनी है, सब्ट्रैक्शन करनी है, या कोई प्रोग्राम रन करना है, computer को स्टार्ट करना है या उसे बंद करना है। ये जितना भी इंस्ट्रक्शन होता था ये ज़ीरो एंड वन में ही होता था। इसीलिए ये एक नाइटमेयर होता था Low Level Language में कोई भी प्रोग्राम को राइट करने में। तो कोई भी एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन अगर आपको करनी है Low Level Language में तो उसके लिए आपको बहुत नंबर याद रखने पड़ते थे कि अगर एडिशन करनी है तो उसका क्या नंबर होगा ज़ीरो वन में, माइनस में, सब्ट्रैक्शन में क्या होगा। तो इसीलिए ये काफ़ी ट्रिकी हो जाता था आपके लिए कि आपको Low Level Language में computer को कमांड देनी है।
तो Low Level Language में दो तरह की लैंग्वेज आती है, सबसे पहले Machine Language और दूसरा है Assembly Language. ये हम आगे डिस्कस करेंगे अपनी अगली वीडियो में कि Machine Language और Assembly Language क्या है। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देखेंगे Low Level Language का। जैसा हमने देखा कि Low Level Language की टू टाइप्स हैं, Machine Language और Assembly Language. तो यहाँ पे हम थोड़ा सा इसे समझने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट हम आने वाली वीडियोस में हम इसे और अच्छे डिटेल में समझेंगे। तो Machine Language में अगर हम एग्जाम्पल की बात करें, अगर आपको ऐड करना है टेन एंड फाइव को, मतलब दस और अगर पाँच की आपको अगर एडिशन करनी है तो उसमें आपको जो कमांड देनी पड़ेगी ज़ीरो एंड वन में वो कुछ इस तरह होगी, zero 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 one zero one one. ये आपका एडिशन के लिए कमांड होगी कि आपको ऐड करना है। अब करना क्या है आपको एडिशन, किस चीज़ का, कौन से दो नंबर हैं जिसका आपको एडिशन करना है, वो है सबसे पहले टेन, जिसकी कमांड रहेगी zero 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 one. Then इसमें करना है आपको फाइव ऐड, तो फाइव की कमांड रहेगी zero zero one zero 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 one zero. तो इस तरह से अगर आपको कोई भी एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीज़न करनी होती है Low Level Language में, तो आपको सारे जो कमांड है वो ज़ीरो और वन की फॉर्म में देनी पड़ती है। अब अगर हम Assembly Language में बात करें तो इसमें यूज़ किया जाता था नेमोनिक्स का। नेमोनिक्स का क्या फ़ायदा हुआ, इसने रिलीफ दी रिमेंबर करने में, मतलब याद रखने में किसी भी बाइनरी सीक्वेंस को किसी स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शन के रिगार्डिंग। तो कोई भी अगर आपको कोई स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शन देनी है उसके रिगार्डिंग जो बाइनरी नंबर है उसे याद रखने में आपको रिलीफ मिली, अब आपको वो याद नहीं करना पड़ता है। जैसे कि कुछ वर्ड्स हैं, एडिशन के लिए ऐड, सब्ट्रैक्शन के लिए सब। तो अब आपको एडिशन के लिए क्या बाइनरी नंबर होगा वो आपको याद नहीं रखना है, सब्ट्रैक्शन के लिए, मल्टीप्लिकेशन के लिए, डिवीजन के लिए जितने भी बाइनरी नंबर हैं वो आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। वो आपको कमांड कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं। एग्जाम्पल लेते हैं, एडिशन करनी है आपको टेन और फाइव की। अब पहले यहाँ पे जब हम Machine Language में हम जब एडिशन करते थे तो हम उसकी भी ज़ीरो और वन की फॉर्म में कमांड देते थे, लेकिन अब Assembly Language में हमें एडिशन के लिए कोई कमांड नहीं देनी है, हमें उसका एक नेमोनिक्स जो उसका छोटा फॉर्म है वो हमें यहाँ पे लिखना है, जो कि है ऐड। टेन के लिए हम फिर से कमांड देंगे और फाइव के लिए हम फिर से कमांड देंगे, तो कैलकुलेट होके रिजल्ट हमारे पास आ जाएगा। तो I hope इस एग्जांपल से आप समझ चुके होंगे क्या Low Level Language है और जो भी दो इसकी टाइप्स हैं वो कैसे काम करती हैं। फिर भी अगर कोई आपका डाउट रहेगा तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।
अब देखते हैं Low Level Language की एडवांटेजेस। सबसे पहली है, ऐसे प्रोग्राम जो डेवलप किए जाते थे Low Level Language का यूज़ करके, वो ज़्यादा फास्ट और मेमोरी एफिशिएंट होते थे। अब इसका क्या मतलब है, जैसे कि मैंने बात की आपकी नेटिव लैंग्वेज के बारे में, तो जिस लैंग्वेज को आप जानते हैं, मान लीजिए एग्जांपल के लिए इंग्लिश, तो अगर आपके सामने वाला भी इंग्लिश अच्छे से समझता है तो कम्युनिकेट करने में आपको आसानी होती है, आप ज़्यादा जल्दी कम्युनिकेट कर पाते हैं। इसी तरह Low Level Language में ज़ीरो और वन Machine Language का यूज़ होता है, जो कि कमांड को ज़्यादा फास्ट वे में अंडरस्टैंड करता है। दूसरा एडवांटेज है, Low Level Language में किसी भी कंपाइलर या इंटरप्रेटर की ज़रूरत नहीं होती है सोर्स कोड को मशीन कोड में ट्रांसलेट करने के लिए। अब यहाँ पर सबसे पहले सोर्स कोड और मशीन कोड को समझते हैं। अब अगर मान लीजिए कि आपको इंग्लिश अच्छे से आती है, लेकिन जिस पर्सन से आप कम्युनिकेट करना चाहते हैं वो इंग्लिश नहीं समझता है, तो आपको बीच में एक ट्रांसलेटर की ज़रूरत पड़ेगी जो कि आपके वर्ड्स को उसे अच्छे से समझा सके कि आप कहना क्या चाहते हैं। इसी तरह computer के केस में, क्योंकि computer सिर्फ मशीन कोड को समझता है, ज़ीरो एंड वन को, और सोर्स कोड आपका वो कोड होता है जिस वे में आप कमांड दे रहे हैं। जैसे कि अगर आपको इंग्लिश आती है तो आप इंग्लिश में कमांड देंगे, लेकिन Low Level Language में हमने समझा कि आप कमांड भी ज़ीरो और वन की फॉर्म में देते हैं, तो आपको कन्वर्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है, ट्रांसलेट करना ही नहीं पड़ेगा सोर्स कोड को मशीन कोड में, क्योंकि दोनों लैंग्वेज सेम है। ज़ीरो एंड वन में आप कमांड दे रहे हैं, आपका सोर्स कोड भी ज़ीरो एंड वन है और आपका मशीन कोड भी ज़ीरो एंड वन है, तो इसमें किसी भी ट्रांसलेटर की ज़रूरत नहीं है। और ट्रांसलेटर हमारे पास क्या क्या है, कंपाइलर और इंटरप्रेटर। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि Low Level Language के केस में कंपाइलर और इंटरप्रेटर की ज़रूरत नहीं पड़ती है जब भी आपको ट्रांसलेट करना है सोर्स कोड को मशीन कोड में। तो जैसे मैंने आपको बताया, इस वीडियो से रिलेटेड जितने भी टॉपिक हैं उन सभी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप इन सभी को चेकआउट कर सकते हैं। और इसमें ये सारे ट्रांसलेटर हैं, Assembler, Interpreter और कंपाइलर, जिसे हम आगे अपनी वीडियोस में कवर करेंगे। थर्ड एडवांटेज है, it can directly communicate with the hardware devices. अब यहाँ पे, अ, जैसा मैंने बताया कि बैकग्राउंड में जितना भी काम होगा वो सारा ज़ीरो एंड वन की फॉर्म में ही होगा। तो अगर आपको हार्डवेयर डिवाइसेस से भी कनेक्ट करना है तो उसके लिए भी वो डायरेक्टली कम्युनिकेट हो जाता है, आपको किसी प्रोग्राम की ज़रूरत नहीं है। हार्डवेयर डिवाइसेस आपकी जितनी भी जिसे आप, अ, टच कर सकते हैं, अ, एक सॉफ्टवेयर होता है एंड दूसरा हार्डवेयर होता है। सॉफ्टवेयर आपका डिवाइस के अंदर है जिसे आप टच नहीं कर सकते हैं, हार्डवेयर आप टच कर सकते हैं। जो भी आपका सीपीयू है, मदरबोर्ड है, ट्रांजिस्टर्स लगे हुए हैं, कीबोर्ड है, माउस है, ये सारे आपके प्रिंटर हैं, हार्डवेयर डिवाइसेस हैं, तो इनसे वो डायरेक्टली कम्युनिकेट कर लेता है।
Then last है disadvantages of low level language. Programs जो कि डेवलप किए जाते हैं Low Level Language का यूज़ करके, वो मशीन डिपेंडेंट होते हैं। अब जो भी कमांड्स आप देंगे ज़ीरो एंड वन की फॉर्म में देंगे, तो लो लेवल ज़्यादा करके डिपेंड करती है Machine Language के ऊपर। सेकंड है, Low Level Language पे काम करना काफ़ी डिफ़िकल्ट और एक नाइटमेयर है, क्योंकि इसमें Machine Language की डीप नॉलेज की ज़रूरत होती है। तो आज के टाइम में ये काफ़ी ईजी है, अगर हमें computer को कमांड देनी है तो जो भी लैंग्वेज हमें आती है हम उसमें उसे कमांड दे सकते हैं। लेकिन वहीं ओल्ड टाइम्स में जब हम Low Level Language का यूज़ करते थे तो हमें कमांड भी Machine Language में देनी होती थी। एक एडिशन तक करने के लिए, सब्ट्रैक्शन तक करने के लिए हमें उसे उसी की लैंग्वेज में कमांड देनी पड़ती थी, तो काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता था अगर आपको हर Machine Language को याद करके रखना है। Low Level Language का रिज़ल्ट ज़्यादातर उसकी पुअर प्रोग्रामिंग प्रोडक्टिविटी ही होता था। तो अगर आपको एडिशन करनी है दो नंबर की और उसमें आप किसी भी बाइनरी नंबर को मैनिपुलेट या शफल कर देते हैं तो उसकी कैलकुलेशन का जो रिज़ल्ट होगा वो रॉन्ग होगा। इसलिए इसमें जब आप प्रोग्रामिंग करते थे तो उसका जो प्रोडक्टिविटी रिज़ल्ट है वो काफ़ी पुअर आता है आज की High Level Language के कंपैरिजन में।
वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आपके किसी भी टॉपिक के रिगार्डिंग कोई क्वेरी है तो आप उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं वहीं आपको रिप्लाई करके या फिर उस पर एक अलग वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। इसी तरह की हर अपडेट के लिए student notes channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.